Lok Sabha चुनाव खत्म हुए अब 1.5 महीने से ज्यादा बीत चुके हैं और देश में एक बार फिर पीएम मोदी के नेतृत्व में एनडीए की सरकार सत्ता में काबिज है। हालांकि यूपी में इस बार के नतीजे बीजेपी के लिए हैरान परेशान करने वाले रहे। कई सीटों पर जहां बीजेपी की जीत तय मानी जा रही थी, वहां बीजेपी को तगड़ा झटका लगा और बड़ी हार का सामना करना पड़ा। इन्हीं हॉट सीट्स में से एक रही अमेठी लोकसभा सीट, जहां बीजेपी की ओर से 2019 में Rahul Gandhi को बुरी तरह हराकर सांसद बनने वाली स्मृति ईरानी को इस बार चुनौती दी कांग्रेस के बेहद करीबी किशोरी लाल शर्मा ने और इस बार स्मृति ईरानी को हार का सामना करना पड़ा। जिसके बाद स्मृति ईरानी ने हाल ही में लुटियंस दिल्ली में 28 तुगलक क्रिसेंट बंगला स्थित अपना सरकारी आवास खाली किया। वहीं इस बीच सोशल मीडिया पर कई लोगों ने उनके खिलाफ तंज कसने वाले कमेंट और पोस्ट किए। लेकिन दूसरी तरफ अब कांग्रेस सांसद और लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष Rahul Gandhi ने इस पूरे मामले पर स्मृति ईरानी का सपोर्ट जताकर हर किसी को चौंका दिया है। दरअसल Rahul Gandhi ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर स्मृति ईरानी के समर्थन में आकर स्मृति ईरानी के खिलाफ अपमानजनक भाषा का प्रयोग न करने की अपील की। उन्होंने एक पोस्ट में कहा कि जीवन में हार जीत लगी रहती है। मैं सभी से आग्रह करता हूं कि वो स्मृति ईरानी या किसी अन्य नेता को लेकर अपमानजनक भाषा का उपयोग करने और बुरा व्यवहार करने से बचें। उन्होंने कहा कि लोगों को नीचा दिखाना और अपमान करना कमजोरी की निशानी है, ताकत की नहीं। वहीं अमेठी से कांग्रेस सांसद किशोरी लाल शर्मा ने भी Rahul Gandhi के बयान पर प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि राजनीति में हार जीत लगी रहती है। राहुल जी हमेशा ही सार्वजनिक जीवन में मर्यादा का पालन करते हैं। हमें ऐसी भाषा से बचना चाहिए।
राहुल जी मर्यादाओं का पालन करते हैं तो उन्होंने सही बात किया और मैं भी अपने आप को उसमें शामिल करता हूं कि कुछ लोग मेरे नाम से कर रहे थे, वो भी ठीक नहीं है। ये तो पॉलिटिक्स में कोई हारता है कोई जीतता है, ठीक है। ये हमारे संस्कार नहीं है ऐसे कि हम किसी के प्रति इस तरह की भाषा का प्रयोग करें, करना भी नहीं चाहिए। किसी भी राजनीतिक को इस तरह की भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए।
इसके अलावा कांग्रेस नेता भूपेश बघेल और सुप्रिया श्रीनेत ने भी एक्स पर पोस्ट करके Rahul Gandhi के इस बयान की जमकर तारीफ की। गौरतलब है कि यूपी की सबसे हाई प्रोफाइल माने जाने वाली सीटों में से एक अमेठी लोकसभा सीट पर इस बार स्मृति ईरानी चुनाव हार गई थी। कांग्रेस पार्टी के किशोरी लाल शर्मा ने 1,67,196 वोटों के बड़े अंतर से उन्हें हरा दिया। अमेठी के नए सांसद बने KL Sharma को कुल 5,39,228 वोट हासिल हुए, जबकि स्मृति ईरानी को 3,72,032 वोट मिले। Bureau report, India public Khabar. फिलहाल इस खबर पर आपका क्या कहना है, कमेंट में लिखकर अपनी राय जरूर बताएं। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए बने रहें इंडिया पब्लिक खबर के साथ। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।